तो शुरुआत करते हैं हमारे आज की वीडियो की। और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं आपका केमिस्ट्री यानी कि रसायन शास्त्र का syllabus for the exam of M P T E T यानी कि एमपी हाई स्कूल का जो एग्जामिनेशन होने वाला है उसका uh, आपका केमिस्ट्री का सिलेबस क्या होगा। तो चलिए शुरुआत करते हुए देख लेते हैं हमारा केमिस्ट्री का syllabus. And please subscribe my channel. तो स्टार्ट फर्स्ट यूनिट देखते हैं। हमारी फर्स्ट यूनिट है आपकी रसायन शास्त्र की कुछ मूलभूत अवधारणाएं। तो रसायन शास्त्र की कुछ मूलभूत अवधारणा में रसायन शास्त्र के क्षेत्र, पदार्थ की प्रकृति क्या होती है, ठोस, द्रव्य, गैस, परमाणु, अणु, द्रव्य, उनके गुण धर्म क्या हैं। उसके अलावा उनकी अंतर्राष्ट्रीय जो पद्धतियाँ होती हैं वो ऐसा ही पद्धति है, ऐसा ही में नाम किसको क्या कहा जाता है, परमाणु द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान, फिर मोल संकल्पना हो गई, द्रव्यमान हो गया, प्रतिशत हो गया। ओके, नेक्स्ट आपकी यूनिट है द्रव्य की अवस्थाएं। तो व्हाट्स the type of जो आपका लिक्विड है उसकी अवस्थाएं क्या होती हैं, ठोस है, द्रव है, गैस है, तीन अवस्थाएं हैं। अंतराणविक बल आपको तैयार करना है। फिर जो नियम है लूसेक का, आवोगाद्रो का, डाल्टन का आंशिक दाब का नियम हो गया, आदर्श गैसों का अणुगतिक सिद्धांत हो गया, आणविक गति पर मैक्सवेल बोल्ट्जमान वितरण नियम हो गए, ठीक है। और आपका बाष्प दाब हो गया, ठोसों का वर्गीकरण किस तरह से आप कर सकते हैं, ठोसों में घनत्व, ऊर्जा, ये सारा कुछ हो गया। अब थर्ड यूनिट देखते हैं। थर्ड यूनिट में है आपका परमाणु संरचना, ठीक है। तो परमाणु संरचना के अंतर्गत आपको क्लासिकल थ्योरी, डाल्टन का परमाणु सिद्धांत, बोहर का परमाणु सिद्धांत, आधुनिक सिद्धांत, लुई दे ब्रागली सिद्धांत, हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता का सिद्धांत हो गया, अपवर्जन का सिद्धांत हो गया, ठीक है। ये सारा कुछ आपको आएगा, अधिकतम बहुलता का सिद्धांत। नेक्स्ट है आपका साम्यावस्था, ये आपकी फोर्थ यूनिट हो गई। साम्यावस्था में आपका उत्क्रमणीय अभिक्रियाएं, साम्यावस्था के मानदंड, द्रव अनुपाती क्रिया का नियम हो गया। इसके अलावा अम्लीय और क्षारीय विलयन, विलयन में आयनिक आयनिक जो बंध बनते हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। अम्ल और क्षार की सापेक्ष प्रबलता हो गई। आगे देखते हैं, आगे आपका आ गया सूचकों के सिद्धांत, ठीक है। फिफ्थ यूनिट पर चलते हैं। फिफ्थ यूनिट में आपका आएगा सतह रसायन, ठीक है। सतह रसायन में आपका अधिशोषण, अवशोषण, पोषण, भौतिक अधिशोषण, रासायनिक अधिशोषण हो गया। उत्प्रेरण के प्रकार क्या है, उत्प्रेरण के सिद्धांत हो गए, कोलाइड, जो आपके कोलाइडों का वर्गीकरण है, कोलाइड विलयन बनाने की विशिष्ट विधियां हो गई। इसके अलावा विद्युतीकरण, टिंडल प्रभाव, हार्डी सुलजे का नियम, बहुआणविक और बृहदाण्विक कोलाइड, पायस और जेल। नेक्स्ट है आपका रासायनिक बलगतिकी। तो रासायनिक बलगति में देख लेते हैं अभिक्रिया दर के सिद्धांत, अभिक्रिया की दर, अभिक्रिया दर को प्राप्त करने वाले कारक, इसके अलावा आणविकता और अभिक्रिया की कोटि, तीव्रगामी अभिक्रियाएं, लुमिनेसेंस और ऊर्जा स्थानांतरण की अभिक्रियाएं, और आपका सक्रियण ऊर्जा, अरिहन समीकरण और अभिक्रिया का अर्ध आयुकाल। नेक्स्ट है आपकी अपा अपचयोच्चय अभिक्रियाएं और विद्युत रसायन, ये आपका सेवेंथ यूनिट हो गया। सो, इसके अंदर देखें अपचयोच्चय अभिक्रियाएं एवं इनके उपयोग, ऑक्सीकरण संख्या, प्रबल और दुर्बल विद्युत अपघट्य, गतिविधि गुणांक, चालन और चालकता, इसके अलावा कोल जो रास का नियम है, प्रतिरोध और प्रतिरोधकता, आणविक चालकता एवं तुल्यांकी चालकता, विद्युत अपघटन की गुणात्मक विश्लेषण और मात्रात्मक पक्ष, विद्युत रासायनिक सेल, इलेक्ट्रोड, ठीक है, इलेक्ट्रॉन और उसके विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव हो गया, ठीक है। इसके अलावा ईंधन सेल एवं संक्षारण। नेक्स्ट है आपकी एट्थ यूनिट जिसमें आपके आएंगे विलयन्स। विलयन यानी कि मिक्सचर जो रहता है कि टाइप्स ऑफ विलयन क्या रहते हैं, विलयन की सांद्रता को व्यक्त करना, फिर द्रव में दाब, ठोस की विलयता को प्रभावित करने वाले कारक, द्रव्य का बाष्प दाब, उसके बाद आणविक द्रव्यमान और वॉन्ट हॉफ गुणांक। नेक्स्ट आपकी यूनिट होगी रासायनिक बंधन और आणविक संरचना, जिसमें संयोजी इलेक्ट्रॉन और लुईस संरचनाएं, आयनिक बंध हो गए, सहसंयोजक बंध हो गए, बंध पैरामीटर, उपसहसंयोजी बंध, ध्रुवीयता और द्विध्रुवीय आघूर्ण हो गए, और संयोजकता कोश, इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत, आणविक कक्षक का सिद्धांत और संकरण की अवधारणा, एस पी डी ऑर्बिटल्स, ठीक है, और एस पी डी ऑर्बिटल्स आपको रहेंगे, और हाइड्रोजन बंध और अनुवाद। नेक्स्ट देखा जाए टेंथ यूनिट है जिसमें आपका आएगा ऊष्मागतिकी। ओके, तो ऊष्मागतिकी में आपके तंत्र के मैक्रोस्कोपिक गुण, तंत्र और वातावरण के बीच ऊर्जा का हस्तांतरण, इसके अलावा प्रवस्था नियम, प्रवस्था आरेख, ऊष्मागतिकी का प्रथम, दूसरा और नियम, अभिक्रिया की आंतरिक ऊर्जा और एंथैल्पी, उनकी माप और अनुप्रयोग, इसके अलावा एंट्रोपी और स्वतः प्रवृत्तता, हेल्महोल्ट्ज और गिब्स की मुक्त ऊर्जा, विद्युत रसायन सेल की ऊष्मागतिकी। फिर आपका जो इलेवेंथ पार्ट आएगा वो होगा तत्वों का वर्गीकरण, ठीक है, तत्वों का वर्गीकरण, इसी में आपकी आवर्त श्रेणी आ जाएगी, ठीक है, आवर्त श्रेणी, फिर I U P A C name, जितने भी धातुएं हैं उनके, फिर आपको S B T F orbitals आ जाएंगे, और उसमें इलेक्ट्रॉनिक हो गए, विद्युत ऋणात्मकता हो गई, परमाणु त्रिज्या, आयनिक संयोजकता। ट्वेल्थ यूनिट में आपका हाइड्रोजन से रिलेटेड आवर्त श्रेणी में इसकी स्थिति क्या है, इसकी प्राप्ति स्थान, समस्थानिक, ठीक है, छोटे पैमाने और औद्योगिक स्तर पर हाइड्रोजन बनाने की विधि, इसके गुण, उपयोग, हाइड्राइड, कठोर जल, मृदु जल, भारी जल, हाइड्रोजन परऑक्साइड, हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था, ईंधन के रूप में हाइड्रोजन। फिर थर्टीन पर चलते हैं आपका एस ब्लॉक के तत्व। तो एस ब्लॉक के तत्व में कौन कौन से तत्व आते हैं वो सारे यहाँ पर आपको जिंक, कॉपर, आयरन और ऑक्सी अपचयन विधि का उपयोग करना। फिर एस ब्लॉक के तत्व आपको आएंगे और एस ब्लॉक के साथ क्षारीय और मृदा धातुओं की अभिक्रियाएं हो गई, carbonate, bicarbonate, sodium chloride, sodium hydroxide, calcium hydroxide और कैल्शियम कार्बोनेट, चूना और चूने के पत्थर के औद्योगिक उपयोग। फिर आता है आपका पी ब्लॉक, जो कि नेक्स्ट यूनिट में यहाँ पर आ चुका है। पी ब्लॉक के तत्व से रिलेटेड क्वेश्चंस हो गए, तेरह से अठारह के तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणों में विभिन्नता। फिर बोरेक्स और बोरिक एसिड हो गया, नाइट्रिक एसिड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हो गए, ठीक है, और यहाँ पर उनकी बनाने की विधियाँ हो गए। फिर समूह सोलह के तत्वों के हाइड्रेट और हैलाइड की रचना और प्रकृति।
इसके अलावा सल्फर डाइऑक्साइड बनाने की विधि, गुण और उपयोग, और फिर हैलोजन यौगिक, आयरन हैलोजन के ऑक्सी अम्ल, उनकी संरचना। अब आपकी जो नेक्स्ट यूनिट रहेगी जिसमें आपके अब आ जाएंगे डी और एफ, तो एस और पी अलग अलग हो गया। अब डी और एफ ब्लॉक के जो तत्व हैं आपको एक यूनिट में पूछे जाएंगे। इनका परिचय हो गया, इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो गया, ऑक्सीकरण अवस्था हो गई, मिश्र धातु, पहली पंक्ति के संक्रमित तत्वों के ऑक्साइड, हैलाइड, सल्फाइड, जटिल यौगिक बनाना। फिर आपका सिक्सटीन्थ यूनिट है उपसंयोजी समन्वय, यौगिक और कार्बधात्विक यौगिक, ठीक है। यौगिकों का अर्थ, बर्नर का सिद्धांत आपको आएगा, समन्वय यौगिकों में बंधन, रंग, चुंबकीय गुण और रासायनिक और जैविक महत्व हो गया। नेक्स्ट देखें आपका कार्बनिक रसायन शास्त्र, तो कार्बनिक रसायन शास्त्र के अंतर्गत आपके S P, S P two, S P three हो गया, कार्बनिक अणुओं का संरचनात्मक प्रदर्शन हो गया, फिर एरोमेटिक हो गया, प्रतिस्थापित एरोमेटिक यौगिकों का नामांकरण, आई यू पी ए सी नामकरण आएगा आपको, समन्वयता यहाँ पर आ सकती है, और कार्बनिक अभिक्रियाओं के प्रकार हो गए। फिर एटीन्थ यूनिट पर चलते हैं जिसमें आपको हाइड्रोकार्बन का वर्गीकरण आएगा, जिसमें एल्केन हो गया, फिर साइक्लोएल्केन आएगा, एल्केन्स आपको पढ़ना है, उनके सारे फिजिकल्स और केमिकल्स जो भी गुण हैं उनकी अविधियाँ हैं, फिर आपका एल्काडाइंस हो गया, एल्काइंस हो गया, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स हो गए। फिर आपका आ गया पर्यावरण रसायन, ठीक है। अब आते हैं पर्यावरण रसायन पे, तो वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण से जुड़े कुछ क्वेश्चंस होंगे। फिर जो आपकी ट्वेंटी उसमें आएगा हेलो एल्केन्स और हेलो एरियंस का वर्गीकरण, विभिन्नता हो गई, ठीक है। फिर ट्वेंटी फर्स्ट में आपका अल्कोहल, फेनॉल और ईथर से रिलेटेड हो गए, उनके अंतर, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू यूनिट जिसमें आपका एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक अम्ल, उनके रासायनिक गुण, भौतिक गुण किस प्रकार बनाए जाए, ये सारा कुछ आएगा। फिर थर्टीन्थ आप देखें नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिकों से रिलेटेड क्वेश्चंस, भौतिक गुण, रासायनिक गुण। फिर आपके आएंगे बहुलक यानी कि पॉलीमर्स, तो बहुलीकरण का वर्गीकरण, ठीक है, जितने बहुलीकरण है, प्राकृतिक रबड़, ठीक है, बहुलक के आणविक द्रव्यमान का निर्धारण, ये सब कुछ आएगा। ट्वेंटी फिफ्थ यूनिट पे चलते हैं तो जैव अणु यानी जैव रसायन से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, जिसमें आपको कार्बोहाइड्रेट आएगा, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट में सारा क्वेश्चंस हैं, शर्करा हो गया, ग्लूकोज हो गया, फ्रैक्टोज हो गया। फिर प्रोटीन से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, प्रोटीन्स क्या हैं, ठीक है। फिर एंजाइम आपका आएगा, फिर आपका हो गया न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। फिर आपका आएगा विटामिन्स। फिर दैनिक जीवन में रसायन क्या है, उससे कुछ क्वेश्चंस आएंगे आपके ट्वेंटी सिक्स यूनिट में। ड्रग्स और औषधियाँ, औषधियों के प्रकार और खाद्य में रसायन, ठीक है। ये हो गया आपका केमिस्ट्री का सिलेबस। आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, आपको लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगी तो आप इसे डाउनलोड करें, और इसका जो सिलेबस है इंग्लिश में भी अवेलेबल है, ठीक है। तो ये था हमारा सिलेबस ऑफ केमिस्ट्री, यानी कि आपका जो रसायन शास्त्र है एमपी हाई स्कूल की जो एग्ज़ाम है उसके लिए। तो thanks for watching this video.